india tv, आपकी आवाज।
प्रेस कॉन्फ्रेंस में पधारने के लिए धन्यवाद। यह प्रेस कॉन्फ्रेंस एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे को लेकर है। वैसे तो देश में बहुत सारे मुद्दे हैं, सभी मुद्दों पर पार्टी बोलेगी, मगर जिस मुद्दे पर एक भ्रामक स्थिति पूरे विश्व में हिंदुस्तान को लेकर फैलाने की कोशिश की गई है और खास करके कोविड को लेकर जिस प्रकार का एक माहौल डेथ नंबर्स को लेकर हिंदुस्तान के लिए बनाया गया है, पहले मैं उस विषय को लेकर आपके सामने कुछ तथ्य रखने का प्रयास करूंगा। मुझे दुख इस बात का होता है कि जहां तक WHO का विषय है, जहां तक कोविड की लड़ाई का विषय है, पूरा विश्व मानता है कि भारतवर्ष ने, हिंदुस्तान ने, इंडिया ने जिस प्रकार की लड़ाई कोविड के खिलाफ लड़ा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, वो अद्भुत और अद्वितीय था। वो पूरे विश्व के लिए एक मिसाल था। एक भी मृत्यु होती है तो वो दुखद होता है, एक भी मृत्यु होती है तो उसकी भरपाई नहीं हो सकती है। तो मृत्यु के ऊपर लड़ना, मृत्यु के आंकड़ों के ऊपर राजनीति होना, इससे दुखद और कुछ नहीं हो सकता है। इतना वृहद देश, such a huge country, look at the diversity of the country, look at the population of the country. देश की जनसंख्या को देखिए, देश की स्थिति को देखिए, उसके बावजूद जो डेवलप्ड नेशन है उनसे भी बढ़कर के भारतवर्ष ने यह युद्ध लड़ा है कोरोना के खिलाफ। वैक्सीनेशन ड्राइव को देखिए तो एक इतिहास भारत आज रचता हुआ नजर आ रहा है। दुखद है कि उन नतीजों को लेकर, उन आंकड़ों को लेकर, WHO को आंकड़ों को लेकर Rahul Gandhi was the first person in India to tweet. उन्होंने राजनीति की है। rahul gandhi जी कहते हैं, science doesn't lie, Modi does. Modi ji को नीचा दिखाने का ये जो प्रयास rahul gandhi का है, ये कोई आज का नहीं है। 2014 से ही निरंतर मोदी जी को नीचे दिखाने के प्रयास में, हमेशा भारतवर्ष को नीचे दिखाने में rahul gandhi सफल रहे। चाहे सर्जिकल स्ट्राइक का विषय हो, चाहे अन्य महत्वपूर्ण विषय हो, सभी विषयों पर जिस प्रकार से rahul gandhi ने समय समय पर मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी पर आक्रमण करते हुए भारत को नीचा दिखाया है, यह बहुत ही दुखद है। We did not want to have a distinction between BJP and non-BJP ruled states. ये बीजेपी के राज्य हैं, इनमें कितनी मृत्यु दर रही, ये नॉन बीजेपी के राज्य हैं, इनमें कितनी संख्या रही, इस प्रकार का लड़ाई नहीं होना चाहिए। पूरा हिंदुस्तान एकजुट होकर India as a one unit fought against Covid, और हम जीते भी। मगर rahul gandhi वही राजनीति करने का प्रयास कर रहे हैं। मैं rahul gandhi जी से कहूंगा कि for God sake don't demoralise, आप भारतवर्ष को डिमोरलाइज मत करिए। जहां तक WHO का संबंध है, मैं आज तकनीकी रूप से कुछ बहुत महत्वपूर्ण विषय भारतीय जनता पार्टी के पटल से आपके सामने और विश्व के सामने रखना चाहता हूं। यह विषय केवल हमारे देश का नहीं है, यह विश्व के सामने भी हम सत्य रखना चाहते हैं। चार महत्वपूर्ण ऐसे कदम हैं जिनको लेकर हमें लगता है WHO ने जो डाटा रिलीज किया है वो गलत है। नंबर 1, फ्लॉड मेथोडोलॉजी। WHO ने जो मेथोडोलॉजी अर्थात जिस प्रकार के तरीके को अपनाया है वो गलत है। दूसरा, inaccuracy in sourcing of data. ये जो सोर्स ऑफ डाटा होता है उसकी एक्यूरेसी होनी चाहिए और WHO ने खुद माना है कि अनवेरीफाइड सोर्सेस से उन्होंने डेटा इकट्ठा किया है। तीसरा विषय है इनकंसिस्टेंसीज इन क्राइटेरिया। किन क्राइटेरियाज के आधार पर भारतवर्ष को टायर 2 देश में रखा गया है यह भी सटीक रूप से पता नहीं चलता है। और अंत में यूज ऑफ अजम्पशंस, अर्थात काल्पनिक तरीके से डेटा का मंथन करना और भारतवर्ष को टायर 2 देश में रखना, इन सब विषयों पर भारतवर्ष ने समय समय पर WHO से वार्तालाप किया है और अपने अपने विषय को बताया है कि हम इससे सहमत नहीं हैं, हम असहमत हैं। आप याद रखिए, जहां तक WHO की मेथोडोलॉजी है, that was the mathematical module. ये जो मैथमेटिकल मॉडल है उसके आधार पर WHO ने कैलकुलेशन किया है। भारतवर्ष ने समय समय पर कहा है कि हम इस मैथमेटिकल मॉडल को मानते नहीं हैं, ये जो गणित के आधार पर आपने ये डेटा दिया है हम इस पर विश्वास नहीं रखते हैं, हम इसे मानते नहीं हैं। सबसे बड़ी बात है बंधुवर कि भारतवर्ष में मृत्यु और जन्म, बर्थ एंड डेथ, इसके रजिस्ट्रेशन को, इसके पंजीकरण को लेकर एक बहुत रोबस्ट सिस्टम प्लेस में है। A very robust system is in place as far as the registration of birth and death is concerned through the CRS, that is the Civil Registration System, जो कि रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के अंतर्गत आता है और ये 1969 के आप से चल रहा है। एक बहुत ही रोबस्ट सिस्टम है और इसमें आप देखिएगा कि जो भी पंजीकरण होना है 2016 के बाद जिस प्रकार से ये पंजीकरण में इजाफा हुआ है, खास करके मृत्यु दर आप देखिएगा, इसमें बिल्कुल सटीक संख्या रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया आज रख पा रही है। इसलिए एक रोबस्ट सिस्टम के होने के बावजूद एक दूसरे मॉडल से कैलकुलेशन WHO करती है, यह उचित नहीं है।
ये जो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया है, इसमें बताना बहुत अनिवार्य है कि it is assisted by the chief registrar of states and union territories. हर राज्य में, हर यूनियन टेरिटरीज में उनके अपने रजिस्ट्रार के ऑफिस हैं और ये सारे राज्य और यूनियन टेरिटरीज रजिस्ट्रार असिस्ट करते हैं। और पूरे देश में ऐसे 3 लाख रजिस्ट्रार और सब रजिस्ट्रार्स हैं जो इस पूरे प्रकरण में रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया की मदद करते हैं। तो एक बहुत बड़ा सिस्टम है, बृहद सिस्टम है। और आप याद रखिए, मैं rahul gandhi जी से कहना चाहता हूं, Rahul Gandhi ji, ultimately the national data that comes, ये जो डेटा हम राष्ट्रीय स्तर पर रखते हैं, आरजीआई रखती है, ये राज्यों के और यूनियन टेरिटरीज के रिपोर्ट्स जो सबमिट होते हैं उनके आधार पर होते हैं। तो ये एक तरफा नहीं होते हैं, हर राज्य के रिपोर्ट के आधार पर होते हैं। और जो नेशनल रिपोर्ट है, 2019 का नेशनल रिपोर्ट जून 2021 में पब्लिश हुआ था और 2020 का नेशनल रिपोर्ट 3 मई 2022 को पब्लिश हुआ था। इतने डाटा को नहीं मान के WHO अपना डाटा बनाती है, WHO अपने मॉडल को लाने का प्रयास करती है। मुझे लगता है इस पर बहुत भारत सरकार ने आपत्ति भी जताया, किंतु WHO ने इस पर अभी किसी प्रकार से कोई टिप्पणी नहीं की है। एक विषय आप सबने पढ़ा होगा, WHO ने खुद कहा है कि we have relied on, जहां तक 17 राज्यों का विषय है, 17 स्टेट्स, भारतवर्ष में 17 राज्यों को लेकर WHO खुद मानती है कि we have relied on some websites and media reports. ये जो डेटा है उन्होंने कुछ वेबसाइट से लिया है और कुछ मीडिया रिपोर्ट से लिया है। आप सोचिए, जहां भारतवर्ष में रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया है, इतना रोबोस्ट सिस्टम है, उसको छोड़ करके आप मीडिया रिपोर्ट से डेटा लेते हैं और वेबसाइट से रिपोर्ट लेते हैं, क्या ये ऑथेंटिक है? Is this authentic? दूसरा बड़ा विषय है, खुद WHO मानती है कि भारतवर्ष को उन्होंने टायर 2 कंट्री में रखा है, मतलब प्रथम स्तर का देश अलग है, हम द्वितीय स्तर के देश हैं। भारत सरकार ने कई बार पूछा है WHO से, आखिर भारत टायर 2 कंट्री क्यों है? हमारे पास एक रोबोस्ट सिस्टम है रजिस्ट्रेशन का, कोई आज का नहीं है। जब हमारी सरकार नहीं थी तब भी यह सिस्टम प्लेस में था। उसके बावजूद आपने आर्बिटरीली जो क्राइटेरिया आपने टायर 2 में रखने के लिए बनाया है, that is inaccurate and inconsistent. एक इनकंसिस्टेंट और एक काल्पनिक, एक अजम्पशन के आधार पर आपने भारतवर्ष को टायर 2 में रखा है। भारतवर्ष इसको अपना अपमान मानती है और भारत ने स्पष्ट रूप से कहा है कि यह उचित नहीं है। इसका भी कोई कम्युनिकेशन भारतवर्ष को नहीं मिला है। तीसरी बात है, आपको जान के आश्चर्य होगा, India is not a small country, कोई छोटा सा देश नहीं है। इंडिया में एक होमोजेनिटी नहीं है कि सारे पॉपुलेशन एक जैसे होंगे, सारे राज्य एक जैसे काम करेंगे। और जो कोरोना पॉजिटिविटी रेट है ये पूरे देश में, पूरे भारतवर्ष में सभी राज्यों में एक ही पॉजिटिविटी रेट होगी, ऐसा संभव नहीं है। ज्योग्राफिकल वेरिएशंस होंगे, स्पेस एंड टाइम वेरिएशंस होंगे। उसके बावजूद WHO ने एक यूनिफॉर्मिटी के साथ पूरे देश पर एक ही पॉजिटिविटी रेट लगाया है, जो कि छोटे देशों के लिए और छोटे स्थानों के लिए तो हो सकता है, मगर भारतवर्ष जैसे 1.3 बिलियन वाली कंट्री के लिए जहां 135 करोड़ देशवासी हो, वहां एक ही यूनिफॉर्मिटी के साथ आप क्राइटेरिया लगाएं, ये उचित नहीं है। भारतवर्ष ने अपने कम्युनिकेशंस में स्पष्ट रूप से लिखा है, वन साइज फिट ऑल, एक ही साइज सबके लिए लगेगा, यह फॉर्मूला भारतवर्ष के लिए सटीक नहीं बैठ सकता। एक्स्ट्रापोलेशन ऑफ डाटा, छोटे से डाटा को लेकर आप पूरे हिंदुस्तान के लिए एक्स्ट्रापोलेट कर दे, यह भारतवर्ष के लिए हो नहीं सकता है। आपको आश्चर्य होगा कि WHO ने जो कैलकुलेशन किया है इस मॉडल में, एक बहुत सारे आयाम है, एक आयाम मैं बताता हूं जिसमें उन्होंने death rate is inversely proportional to the temperature. अगर गर्मी ज्यादा होगी तो डेथ रेट कम होगा, गर्मी कम होगी, जिन स्थानों पे गर्मी कम है वहां डेथ रेट ज्यादा है। इस प्रकार का कैलकुलेशन इस मॉडल में WHO ने किया है। आप खुद बताइए, मॉडल में तो कैलकुलेशन किया है, मगर WHO ने खुद अपने आप इस विषय को अभी तक सब्सटैंशिएट नहीं किया है कि Covid death has something to do with temperature. Temperature के साथ, बाह्य टेम्परेचर के साथ, तापमान के साथ कोविड डेथ का कुछ लेना देना है, इसने इस विषय को लेकर WHO ने खुद प्रतिपादित नहीं किया है, किंतु इस रिपोर्ट में डेथ रेट कैलकुलेशन में यह करती है। देखिए, अंत में इतना ही मैं कहना चाहता हूं कि एक राजनीतिक विषय नहीं है, यह हिंदुस्तान के गरिमा का विषय है। भारतवर्ष ने जिस प्रकार से यह लड़ाई लड़ी कोविड के खिलाफ, जिस प्रकार से हम कोविड को हराने में सक्षम हुए हैं, जिस प्रकार से एक वैक्सीनेशन सिस्टम चल रहा है, भारतवर्ष में एक रोबोस्ट जनगणना, registry of death and birth, इस सब का एक रोबोस्ट सिस्टम है। उस सिस्टम से बाहर जाके हम अनकन्फर्म्ड सोर्सेस से डेटा लें और एक मैथमेटिकल मॉडल के आधार पर डेटा एक्स्ट्रापोलेट करके आंकड़ों का हेरफेर करें, ये उचित नहीं है। और सबसे बड़ी बात है, जो कॉम्पेंसेशन सरकार ने घोषणा की, उस कॉम्पेंसेशन को मांगने के लिए भी इतने लोग नहीं आए जितनी संख्या WHO ने बताया है।
अर्थात किसी की मृत्यु हुई है, भारत सरकार ने कॉम्पेंसेशन घोषणा की है, तो कॉम्पेंसेशन मांगने के लिए तो आवश्यक रूप से जिनकी मृत्यु हुई है उनके परिवार के लोग आएंगे, मगर वह संख्या भी कम है बनिस्बत जो WHO ने बताया है। This shows the flawed methodology of calculation of the death in India by WHO. But more than that, it's a sad situation that certain political parties in India, particularly Rahul Gandhi, is trying to play politics over this. मैं इतना ही कहूंगा, WHO का डेटा गलत है और कांग्रेस का बेटा गलत है। Thank you so much.
Question?
Other than this.
इसके अलावा कुछ
इसके अलावा पार्टी बाकी सभी विषयों पे अपने विषय को रखेगी।
इसी पे एक सवाल है कि कांग्रेस का कहना है कि आप लोगों ने आंकड़े जो है वो फज किए हैं, इस वजह से WHO जो अब आंकड़े लिख रहा है वो और लैंसेट दोनों ये साबित करते हैं कि आंकड़े बहुत ज्यादा थे, भारत सरकार छुपाती रही।
देखिए, ऐसा है कि कांग्रेस और rahul gandhi ये नासमझी का दूसरा नाम है। ये किसी विषय को समझने का प्रयास नहीं करती है, जबकि हमारे सरकार ने इन सभी विषयों पे अपने जवाब को दिया है। rahul gandhi आंख बंद करके कहीं मौका मिले तो मोदी जी को कोसना, भारत के सरकार के खिलाफ बोलना। एक पॉइंट ऐसा भी था जब rahul gandhi ने ट्वीट किया था, India is no more a democratic country. उनके हिसाब से तो इंडिया डेमोक्रेटिक कंट्री ही नहीं है। मगर आज मैंने तथ्यों के माध्यम से, अब rahul gandhi से मैं पूछना चाहता हूं, राहुल जी आप इतना बताइए, क्या महाराष्ट्र, केरल इन्होंने गलत डाटा दिए? ये BJP non BJP rule states, इसके आधार पर राजनीति मत करिए। भारत एक है, एक रहेगा और एक होकर हम लड़ेंगे।
Sambit, आपके पार्टी के लीडर तेजेंद्र बग्गा को पंजाब पुलिस गिरफ्तार कर गई, सीधा घर से उठा के ले गई। उनकी फैमिली ने ये कहा है कि हमने अरेस्ट मेमो नहीं दिया, हमसे बदतमीजी करी गई है और बिना बताए उनको लेके गई है। पूरी इस पर राजनीति हो रही है, क्या कहेंगे?
मोहित जी, यह गंभीर मसला है और पार्टी ने इसका संज्ञान लिया है। तुरंत मेरे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पार्टी इस विषय को भी यहीं इसी मंच से संबोधित करेगी।
Sir, another BJP leader has been
All those issues would be addressed by the party. This was a national as well as an international issue which we have addressed. Please wait for the other spokespersons to join you. Thank you so much.